बनाने जा रहे हैं लहसुन की चटनी, उसके लिए हमने तीन लहसुन को यहाँ पे छील के रख लिया है और इसके बाद हम ले रहे हैं कश्मीरी लाल मिर्च, दो चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और एक चम्मच हम जो लाल मिर्च यूज़ करते हैं वो हमने मिला ली है तीखेपन के लिए। और उसके बाद हम लेंगे यहाँ पे ज़ीरा ज़ीरा एक चम्मच की ज़रूरत पड़ेगी। उसके बाद हम लेंगे यहाँ पे नमक नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। नमक लेने के बाद हम यहाँ पे हम खटाई के लिए लेंगे दही। दही अगर बहुत ज़्यादा खट्टा हो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, खटाई के लिए और कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है। अगर दही कम खट्टा है तो आप उसमें आमचूर पाउडर भी मिला सकते हैं। उसके बाद हम लेंगे इसमें सरसों का तेल। तेल आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, चाहे सरसों का लीजिए या फिर रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं, पर सरसों के तेल से ज़्यादा टेस्ट अच्छा आता है, इसलिए हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं सरसों का तेल। अब हमने लहसुन को जो है मिक्सर में चला लिया है थोड़े से पानी के साथ और इसका एक फ़ाइन पेस्ट बना लें। अगर फ़ाइन नहीं भी बनाएंगे तो दरदरा पेस्ट भी अच्छा रहता है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जैसा आपको लहसुन पसंद है खाना, उस हिसाब से आप बना सकते हैं। यहाँ पे मैंने थोड़ा दरदरा रखते हुए एक पेस्ट बना लिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं किस तरीके से ये पेस्ट अच्छे से बन गया है। अब हम कढ़ाई चढ़ाएंगे जिसमें हम आँच थोड़ी सी ज़्यादा मीडियम रखेंगे और उसके बाद हम इसमें तीन कड़छी, ये जो है मेरे हाथ में, इसके हिसाब से हम तीन कड़छी तेल डाल देंगे। इसमें तेल का उपयोग थोड़ा सा ज़्यादा होता है जिससे कि चटनी, क्योंकि लहसुन की हम कुछ दिन तक इसको रख के आराम से खा सकते हैं और ये ख़राब नहीं होगी। तीन चम्मच, बड़े चम्मच हमने तेल यहाँ पे ले लिया है और इसे आराम से हम गर्म होने देंगे ताकि तेल का जो कच्चापन है वो चला जाए। आँच को आप मीडियम हाई रख सकते हैं। तेल को अच्छे से गर्म होने दें। तेल गर्म होते ही हम इसमें डाल देंगे ज़ीरा, एक चम्मच, एक टेबलस्पून। ज़ीरा जब तड़क जाए अच्छे से, देख लीजिएगा कि अच्छे से ज़ीरा तड़कना चाहिए, कच्चा नहीं रहना चाहिए वरना उसका फ्लेवर नहीं आ पाएगा। और उसके बाद हम जो हमने पेस्ट बनाया था मिक्सर में उसको हम डाल देंगे। लहसुन का जो पेस्ट है दरदरा सा पिसा हुआ, उसे डाल दीजिए। उसके बाद एक करछी की सहायता से इसे स्क्रेप कर लीजिए, जो भी आपका जार में लगा हुआ है मिक्सचर। और उसके बाद आप इसे एक लैडल की सहायता से इसे थोड़ा सा स्टर कर लीजिए, अच्छे से हिला लीजिए ताकि कोई भी जो है लहसुन कच्चा रहने नहीं रह पाए। अब हमने लिया है यहाँ पे दही, और दही जो है आधी कटोरी हमने ली है। इसमें हमने कश्मीरी लाल मिर्च और जो एक चम्मच हमने तीखी लाल मिर्च डाली थी उसको हम अच्छे से फिट के मिला लेंगे।
एक अच्छा सा फाइन पेस्ट बना लेंगे तो देखना है कि कोई भी लंप ना रह जाए। उसके बाद हम साथ ही में इसमें डाल लेंगे नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। और ये जब अच्छा एक पेस्ट बन जाए, इसे भी आप गार्लिक का जो ऑयल में फ्राई हो चुका है लहसुन, उसके साथ उसमें मिला दीजिए। देख लीजिए कि लहसुन एक आध मिनट अच्छी तरीके से फ्राई होना चाहिए, कच्चापन नहीं रहना चाहिए और फिर उसके बाद दही के साथ तो पकाना ही है। अब देखिए तेल जो है अच्छे से ऊपर आने लगा है, इसका मतलब जो है कि लहसुन और दही दोनों ही अच्छे से पक चुकी हैं, दही ने भी तेल छोड़ दिया है। और इसके बाद एक इसको अच्छे से आप चला लीजिए, नीचे चिपकने पर ना पाए कढ़ाई में। और जो है इसमें आपको आँच मीडियम ही रखना है, मीडियम टू लो। और अब आप इसमें थोड़ा सा पानी डाल दीजिए। पानी की कंसिस्टेंसी आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। हमें थोड़ी पतली ही चटनी पसंद आती है हमारे घर पे, तो हम उस हिसाब से इसे बना रहे हैं। आप चाहे तो गाढ़ा भी बना सकते हैं। पानी डालने के बाद आप इसे आराम से चलाते रहें और स्लो गैस पे इसे अच्छे से पका लें ताकि इसका कच्चापन जो है बिल्कुल ही दूर हो जाए। इसमें ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बिल्कुल कम इंग्रेडिएंट से फटाफट से बनने वाली ये चटनी है। बस इसे हिलाते रहिए और बिल्कुल स्लो आंच पे इसे पकाते रहिए ताकि बिल्कुल अच्छे से ये पक जाए, उसका कच्चापन जो है दूर हो जाए।
और ये देखिए चटनी का कितना सुंदर कलर आ गया है। हमारी चटनी बनकर बिल्कुल तैयार है। हम गैस का फ्लेम जो है बंद कर देंगे और चटनी को सर्व कर देंगे। आप ये रेसिपी अपने घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको ये रेसिपी कैसे लगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो इसे सब मेरे चैनल को जो है सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि आपको नए वीडियो अपडेट्स मिलते रहें। ईजी।